नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर परिशित दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतों पुछ जानकारी को ले करके जहां बढ़ते हुए डाइबिटीज को कुछी दिनों में कंट्रोल करती हैं ये 5 चीजें डाइबिटीज एक कॉमन सी बिमारी ह गई है आजकल हर उम्र के लोग इससे परिशान रहने लगते हैं कुछ लोग डाइबिटीज को बहुत मामूली और छोटी मोटी बिमारी समझते हैं जबकि ये सिर्फ उन लोगों की गलत फेहमी है क्योंकि अगर देखा जाए तो डाइबिटीज से गंभीर और खतरनाक इसकी चपेट में आ गया तो जीवन भर इसके लिए परहेज करना पड़ता है कुछ लोग डाइबिटीज से बचने के लिए कई प्रयास करते हैं बावजूद इसके उनका डाइबिटीज कम नहीं होता है इसे कंट्रोल करने के लिए नियमित दिन्चरिया और पोशन युक साथ इसके मरीजों की संख्या भी बढ़ती जा रही है इसे नियंतरित करने के लिए हेल्दी डाइट चार्ट होना बहुत जरूरी है इंसुलीन हार्मोन के स्त्राव में कमी से डाइबिटीज रोग होता है डाइबिटीज आनुवान्शिक या उम्र बढ़ने पर या फिर म बढ़ने की संभावना ज्यादा होती है मधुमे के रोगी को आखों एवं किड्नी के रोग सुन्पन आना जैसी समस्याएं हो सकती है आज हम आपको आज हम आपको बढ़ते हुए डाइबिटीज को कंट्रोल में करने के लिए एक पॉफेक्ट डाइट चार्ट बता रहे है इस डाइट चार्ट को फोलो करके आप अपनी इस बिमारी से काफी राहत पा सकते हैं जिहां प्रोटीन का करेंश सेवन मधुमे के मरीज को प्रोटीन अच्छी मातरा में एवं उंच गुड़वा तावाला लेना चाहिए इसके लिए दूद, दही, पनीड, स्वयाबीन, इत्यादि का सेवन ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए इंसुलीन ले रहे हैं एवं गुलिया ले रहे हैं तो डाइविटिक व्यक्ति को खाना सही समय पर लेना जरूरी होता है इसलिए खाने को सही समय पर ही लेना चाहिए ऐसा ना करने पर हाइपोगलाई सीमिया हो सकता ह इसके कारण कमजोरी अत्यधिक भूख लगना पसीना आना नजर से धूंदला या डबल दिखना हरदय गती तेज होना जटके आना एवं गंभिर इस्थिती होने पर कूमा भी हो सकता है करेला है अमरित के समान जिहां डाइबिटीज में करेला काफी फायदेमंद होता है करेल के सो मिली लीटर रस में इतना ही पानी मिला कर दिन में तीन भार लेने से लाव होता है डबल टूंड दूद पीए जिहां डाइबिटीज के मरेज हमेशा डबल टूंड दूद का प्रयोग करें कम कैलोरी युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करें जैसे छिल के वाला मेथी दाने का चून मेथी दाना यानि के दरदरा पिसा हुआ लेले आप एक आधा चमच खाना खाने के 15-20 मिनट पहले लेने से शुगर कंट्रोल में रहती है एवं फायदा होता है रोटी के आठे को बिना चोकर निकाले प्रयोग में लाएं एवं इसके गुनवत्ता आपकारी है शहद मधुमे को कम करने में सहायता करता है इसलिए जब भी आपको मीठा खाने का दिल करें तो आप शुगर ना लेकर के शहद लें यह आपके लिए फायदे मंद होगा तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों